Welcome to online and offline Gyan channel. My name is Gaurav. दोस्तों, आज की जो वीडियो है ये बहुत ज़्यादा रिक्वेस्टेड वीडियो है। जो बच्चे आईटीआई से कहीं ना कहीं टच में है और जिनका मकसद है रेलवे से Apprenticeship करने का, उन बच्चों द्वारा बहुत ज़्यादा रिक्वेस्ट की गई मुझसे कि सर हमें जो है रेलवे से Apprenticeship करनी है, लेकिन हमें पता नहीं चल पा रहा है रेलवे से अगर हम Apprenticeship करते हैं, चाहे आईटीआई बेस करें चाहे नॉन आईटीआई बेस करें, हमारी Cut Off कितनी जाती है। देखो भाई, मैं जानता हूँ कि जो आईटीआई वाले बच्चे होते हैं ना, मेरे को समझ नहीं आता, सेवेंटी परसेंट बच्चों का मकसद होता है कि वो रेलवे से Apprenticeship करें। रेलवे में आप लोगों को बस बीस परसेंट वाली छूट मिलती है। आप मेरे को आप ही बताना कमेंट बॉक्स में कि क्या क्यों मकसद है आप लोगों का सिर्फ रेलवे से Apprenticeship करने का। जिस बच्चे की पचास परसेंटेज है वो भी रेलवे से Apprenticeship करना चाहता है, यहाँ तक कि जिसकी चालीस है वो भी करना चाहता है, साठ वाला भी, अस्सी वाला भी, नब्बे परसेंटेज वाला भी रेलवे से Apprenticeship करना चाहता है। चाहे वहाँ पे अच्छा काम सिखाया जाए, चाहे अच्छा काम ना सिखाया जाए, चाहे आपको वो चीज़ करवाई जाए जो आपकी ट्रेड से रिलेटेड है, चाहे वो चीज़ आप लोगों को ना करवाई जाए। ये समझ मुझे नहीं आता। वैसे मुझे तो पता है कि क्यों आप लोग इसके पीछे भागते हैं, लेकिन आप लोगों से रिक्वेस्ट है कि आप लोग जो है कमेंट बॉक्स में इसका रीज़न मुझे बताना। तो यहाँ पर जो है मैं आप लोगों की रिक्वेस्ट पे आप लोगों को Cut Off दिखाने वाला हूँ, क्योंकि बहुत सारे बच्चे ये बोलते हैं कि सर हमारी साठ जो है यहाँ पर परसेंटेज है आईटीआई में, हमारी पचास टेंथ में, सर हमारी सत्तर आईटीआई में, पचास जो है टेंथ में है, सर हमें जो है Cut Off का क्राइटेरिया बता दो, हमारा फॉर्म फिल करने का कोई फ़ायदा होगा नहीं होगा रेलवे में अगर हम करते हैं, सर हमारी नब्बे परसेंटेज है, इलेक्ट्रीशियन ट्रेड से है, टेंथ में हमारी अस्सी है, क्या हमारा सिलेक्शन होने की पॉसिबिलिटी है या नहीं है। अब एक चीज़ और बता दूं, मैं आप लोगों को पहले भी बता चुका हूं कि टेंथ प्लस आईटीआई की जो Cut Off कंबाइन होके बनती है वो कैसे बनती है, अगर आपको नहीं पता तो मैं जो है आप लोगों के लिए एक सेपरेट वीडियो बना दूंगा, उससे आप लोगों को आइडिया हो जाएगा। इस वीडियो में सिर्फ आप Cut Off देखें और आप लोग आइडिया लगाएं कि आप लोगों को फॉर्म कम परसेंटेज में भरना चाहिए या नहीं भरना चाहिए। बहुत सारे जनरल कैटेगरी के बच्चे हैं, पचास परसेंट एज रखी जाती है मैं जानता हूँ, साठ रखी जाती है मैं जानता हूँ, लेकिन फॉर्म अप्लाई करने की होती है वो, वो आपकी सिलेक्शन की नहीं होती। सिलेक्शन अस्सी से ऊपर सत्तर के आसपास जाता भी मैं आपको दिखाता हूँ। सबसे पहली Cut Off जो है यहाँ पर आप लोगों की डीजल रेल इंजन कारखाना, इसमें टेंथ लेवल की अलग और आईटीआई लेवल की अलग होती है। तो यहाँ पर सबसे पहले आईटीआई लेवल की बता देता हूँ। फिटर ट्रेड की आप देख सकते हैं अनरिजर्व की eighty seven point eight three है, ओबीसी की देख सकते हैं, एससी एसटी, उसके बाद पीएच कैटेगरी की देख सकते हैं। पेंटर की देख सकते हैं, पेंटर की ही मुझे सबसे कम यहाँ पर लग रही है, क्योंकि डीजल ये जो आपका डीएलडब्ल्यू है ना, इसकी जो वाराणसी वाला इसकी Cut Off ज़्यादा ही गई है अभी तक मैंने जो देखा है, ठीक है।
और यहाँ पर बाकी ट्रेड की आप देख सकते हैं। और अगर मैं नॉन आईटीआई की बात करूँ, जो दसवीं के बेस पे जो है Apprenticeship करते हैं उनकी आप देख सकते हैं अनरिजर्व की 95 कौन करेगा 95 में, लेकिन आप यकीन नहीं करोगे बच्चों ने जो है 95 में भी फॉर्म फिल किया। ओबीसी की भी इतनी, एससी की भी इतनी, एसटी की भी इतनी, बस पीएच कैटेगरी की थोड़ी डिफरेंट है। इसके बाद हम बात करते हैं स, सा, जो आपका साउथ ईस्ट सेंट्रल रेलवे है इसकी, तो साउथ ईस्ट सेंट्रल रेलवे की कट ऑफ आप लोग देख सकते हैं कि क्या यहाँ पर गई है। कोपा की 82.21 है अनरिजर्व है। बाकी की आप देख सकते हैं कि कितने कितनी ईडब्ल्यूएस की बहुत कम गई है, 71.17, ओबीसी की 81.04, एससी की 80.6, एसटी की जो है 77.18, बाकी की ट्रेड की आप देख सकते हैं। तो ये हालात हैं, स्नैपशॉट लो, ये फाइनल कट ऑफ्स हैं जिससे आप लोगों को अंदाज़ा होता है कि हमारी जो फाइनल कट ऑफ बनती है वो कितनी बनती है। मुझे पता है बहुत सारे बच्चे अभी भी कंफ्यूज होंगे क्योंकि उनको टेंथ प्लस आईटीआई की जो कंबाइंड कट ऑफ होती है वो कैसे निकालते हैं वो नहीं पता होगी, है ना। लेकिन मैंने आप लोगों के लिए पहले ही वो काम कर दिया है। मैं कोशिश करूंगा कि उसका लिंक मैं आप लोगों को डिस्क्रिप्शन में दे दूं कि कैसे कट ऑफ कैलकुलेट होती है, आप जाकर देख लेना, ठीक है। उसके बाद जो है आप लोगों का यहाँ पर जो गोरखपुर है, गोरखपुर की कट ऑफ देख सकते हैं रिसेंटली जो आई है, कारप इसमें कम गई है, गोरखपुर की कम गई है मैं मानता हूँ। तो कारपेंटर की 63.80 है, इलेक्ट्रिशियन की 91 है, कुछ ट्रेड की इसमें भी ज़्यादा गई है। फिटर की आप देख सकते हैं, मशीनिस्ट की 88 पॉइंट समथिंग है, डीजल मैकेनिक की 85 पॉइंट समथिंग, पेंटर देख सकते हैं आपका ट्रिमिनल जे जो आपके ट्रिमिनल टिम जो ट्रिमर पोस्ट होती है वो आप देख सकते हैं। ट्रिमर की जो पोस्ट थी वो खाली जो है इन्होंने ओबीसी में निकाली थी, उसके बाद टर्नर है और उसके बाद वेल्डर है, ठीक है। तो ये क्राइटेरिया आप देख सकते हैं। और बाकी मैंने अपनी तरफ से आप लोगों को फुल्ली अवेयर कर दिया कि आप लोगों को आपकी परसेंटेज इतनी है तो आपको फॉर्म भरना चाहिए नहीं भरना चाहिए। ज़्यादा क्लैरिफिकेशन के लिए मैं सेकंड नंबर पे आपको लिंक दूंगा एक, वहाँ से जाके आप देखना कि टेंथ प्लस आईटीआई के बेस पे जो कट ऑफ बनती है वो कैसे कैलकुलेट की जाती है, तीस और सत्तर का रेशियो कैसे लिया जाता है। और कमेंट बॉक्स में भी आपको पहले नंबर पे लगा के दे दूंगा, पिन करके दे दूंगा। उसके बाद जो डिस्क्रिप्शन होगा पहले नंबर पे आपको, देखो भाई मैं जानता हूँ आप लोग Apprenticeship कर लोगे, लेकिन Apprenticeship के बाद AITT का एग्ज़ाम होता है, आप जानते हैं। अगर आप वो फिल वो नहीं करोगे तो आपका Apprenticeship करने का कोई फ़ायदा नहीं है, क्योंकि आप लोगों का कॉन्ट्रैक्ट तो जनरेट हो गया। उसके बाद जो आपको कंप्लीशन का सर्टिफिकेट मिलता है वो आपका AITT के एग्ज़ाम के बाद ही मिलता है। तो उसकी तैयारी के लिए test series मैंने निकाल दी है, आप देख सकते हैं। कुछ सेट मैंने अपडेट कर दिए, कुछ अपडेट होना बाकी है, सून हो जाएंगे, सूनर और लेटर जैसे ना जैसे मेरे को टाइम मिलता है मैं करवा रहा हूँ। और बाकी आप जाके उसको भी जो है उसका लाभ उठा सकते हैं। पहले नंबर पे उनका लिंक है, नो ट्रेड के आसपास है, आप एक बार देख लेना, आपको आइडिया हो जाएगा।
उसके बाद जो है सेकंड नंबर पे मैंने कैसे कट ऑफ कैलकुलेट होती है वो लिंक दे रखा है, और पहले नंबर पे भी आपको कमेंट में लगा के मैं दे दूंगा। और बाकी इसके अलावा कोई डाउट आ रहा है, क्लैरिफिकेशन चाहिए तो आप पूछ सकते हैं। ए I T T एक सौ दस के एग्ज़ाम की मैं अपडेट कैसे ना कैसे खोज रहा हूँ, अगर मुझे मिलती है डेफिनेटली उसका आउटपुट मैं आप लोगों को निकाल के दूंगा। बाकी आप लोग चैनल को सब्सक्राइब करके रखें अगर आपने सब्सक्राइब नहीं किया है तो। और बहुत सारे बच्चे सब्सक्राइब करके बैठे हुए हैं लेकिन बेल आइकन उनको पता नहीं क्या होता है, तो बेल आइकन प्रेस करते टाइम ऑल नोटिफिकेशन ऑन कर लेना, जिससे कि आपको टाइमली जो अपडेट्स होती है वो मिलती रहे। धन्यवाद।